अपनी चार्ट एनालिसिस को स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि मार्केट आवर्स के दौरान जो कुछ भी बनता है वो सब कुछ हम आपको यहाँ पर अपडेट कर देते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं मॉर्निंग में हमने मिड कैप के, nifty के, finnifty के और बैंक एक्स के इंपॉर्टेंट लेवल्स यहाँ पर हमने आपको बता दिए थे और सेंसेक्स के भी हमने आपको इंपॉर्टेंट लेवल्स यहाँ पर अपने बताए थे। Then fan finnifty में हमारा वन डे टाइम फ्रेम पर चैनल यहाँ पर ब्रेक हुआ था, इसके बारे में हमने आपको यहाँ पर अपडेट किया था। nifty में हमने आपको अगेन फिर ड्रैगन फ्लाई डोजी पैटर्न बताया था और आज के जो हमारे गैप्स बने थे वो भी हमने आपको यहाँ पर बता दिए थे। और अपने यहाँ पर हमने आपको इसी के बेसिस पर अपना यहाँ पर एक पुट पोजीशन हमने आपको दी थी एजुकेशन पर्पस के लिए, बट हमने आपको बता दिया था कि यहाँ से कैंडल का लो ब्रेक होना चाहिए क्योंकि हमारा जो हैगिंग मैन पैटर्न हमारा बना हुआ था। और हमने आपको ये बहुत बार बताया हुआ है कि मार्केट आवर्स में जो है कैंडल स्टिक पैटर्न्स हमारे बनते रहते हैं, बट हमारा उनका हाई या लो ब्रेक हमारा यहाँ से होना ज़रूरी है। तो उसी के बेसिस पर हमारा जब ये गैप फिल हुआ था हमने एक कॉल पोजीशन यहाँ पर अपने ट्रेड में हमने ली थी। Then fin nifty में भी हमने आपको again shooting star candlestick pattern यहाँ पर बताया था और इसमें भी हमने कहा था कि लो ब्रेक होना चाहिए। और फिर banknifty में भी हमारा same shooting star candlestick pattern बना था, लेकिन आप यहाँ देख सकते हैं कि finnifty में हमारा जो shooting star candlestick pattern हमारा फॉलो नहीं हुआ था, बट banknifty का हमारा फॉलो हुआ था और उसी के बेसिस पर हमने आपको अगेन यहाँ पर अपनी एक पुट पोजीशन दी थी। आप देख सकते हैं कि 300 से उसने यहाँ पर 355 का हाई लगाया है। और हमने फिर आपको लास्ट में अपनी सेंसेक्स की हीरो टू जीरो ट्रेड हमने आपको दी थी और आप देख सकते हैं कि उसने यहाँ पर कितना ज़्यादा जैकपॉट हमारा प्रॉफिट किया है। तो अगर आप भी जानना चाहते हैं कि मार्केट आवर्स के दौरान हमारा क्या बन रहा है तो आप हमारे चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं।
Welcome back to my YouTube channel trading with Priyanka Kashyap. आज हम बात करेंगे nifty 50 की और banknifty की कि आप muhurat trading के सेशन के टाइम यहाँ पर किस तरीके से ट्रेड लेकर चलेंगे और हमारे वे कौन से टाइम फ्रेम पर होंगे जो आपके लिए यहाँ पर मिनिमम लॉस के साथ अपनी ट्रेड को लेकर चलेंगे, जो कि यहाँ पर 80% तक आपकी प्रॉफिटेबल हो सकती है। तो सबसे पहले बात करते हैं अपने nifty 50 के इंपॉर्टेंट लेवल्स की, यानी रेजिस्टेंस और सपोर्ट की। तो हमारे लिए जो 19,465 का हमारा लेवल है और 19,330 का लेवल है, ये आपके लिए दो इंपॉर्टेंट हमारे लेवल रहेंगे, यानी ये हमारे लिए रेजिस्टेंस और ये हमारे लिए सपोर्ट का काम करेगा। आपको पता ही है कि जो डो जोन्स है वो हमारे यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव है, तो अगर मार्केट ने आज पॉजिटिव मूव दिया और अपने इस रेजिस्टेंस को यहाँ से ब्रेक किया 19,465 का, then आपके लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस रहेगा 19,521 का, then 19,597 का और उसके बाद 19,660 का। ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट यहाँ पर रेजिस्टेंस रहेंगे। और अगर मार्केट यहाँ पर गैप अप ओपन होती है, 5 मिनट की बात कर रहे हैं, सबसे पहले आपको पता है कि 6:15 पर हमारी यहाँ हमारी मार्केट जो है वो ओपन हो गई और 6:20 पर यानी फर्स्ट 5 मिनट की कैंडल के बारे में सबसे पहले हम बात करेंगे कि अगर फर्स्ट 5 मिनट की कैंडल हमारा इन लेवल का रेजिस्टेंस ले लेती है और यहीं से काफ़ी ज़्यादा सेलिंग अगर वो देती है और हमारे इस लेवल को ब्रेक भी कर देती है और इसके डाउन साइड यहाँ पर अगर 5 मिनट की कैंडल होल्ड हो जाती है, then आपको यहाँ से डेफिनेटली अपनी पुट पोजीशन को आप बनाकर चलेंगे।
और दूसरा, अगर हमारी यहाँ पर जो 620 पर हमारी जो कैंडल होगी हमारी, यानी 615 की कैंडल हमारी 620 पर यहाँ पर फिनिश होगी, अगर वो इसी लेवल का यहाँ पर सपोर्ट ले लेती है तो आपकी जो फर्स्ट फाइव मिनट की कैंडल होगी अगर उसका हाई ब्रेक हो गया देन आपको यहाँ पर एंट्री अपनी कॉल साइड आप बनाकर चलेंगे। यानी जो हमारी फर्स्ट फाइव मिनट की हमारी कैंडल बनेगी 620 पर आपको अपनी ट्रेड को लेकर चलना है और उस फर्स्ट फाइव मिनट की कैंडल के हाई ब्रेक होने पर आपको कॉल बाय करके चलनी है। और इसी पर आपको अपना यहाँ पर अपना अगर ये डाउन साइड से ब्रेक होगी देन आपको यहाँ पर अपनी पुट बाय करके चलनी है। ये हम आपको एक सिंपल सी स्ट्रेटेजी बता रहे हैं क्योंकि हम मॉर्निंग में अपनी मोस्टली इस तरीके से हम ट्रेड लेते हैं, जो कि यहाँ पर टेन टाइम्स में से सिक्स टाइम जिसका सक्सेस रेशो हमारा यहाँ पर होता है। तो अगर आप यहाँ पर आज muhurat trading के दिन अगर आप अपना प्रॉफिट लेना चाहते हैं तो आप इस तरीके से अपनी ट्रेड को लेकर चलेंगे फर्स्ट फाइव मिनट की कैंडल का। दूसरा सबसे मेन इंपॉर्टेंट बात, अगर मार्केट कुछ ज़्यादा गैप अप ओपन होती है और गैप अप ओपन होने के बाद वो डाउन साइड अगर मूव देती है और अगर वो वन मिनट की कैंडल की बात करेंगे, अगर वन मिनट के बाद आपको सेकंड मिनट पर यानी अगर सिक्स फिफ्टीन पर हमारी मार्केट खुली है तो सिक्स सेवनटीन पर आप अपनी ट्रेड को यहाँ पर लेकर चलेंगे। अगर वो भी आप इसी तरीके से अगर वन मिनट की कैंडल का हाई ब्रेक हुआ तो देन आपको कॉल बाय करके चलनी है और उसका ब्रेक हुआ देन आपको यहाँ से पुट बाय करके चलनी है। इस तरीके से आज हम अपनी ट्रेड को लेकर चलेंगे। अगर मार्केट ने उस फाइव मिनट की कैंडल के हाई या लो को ब्रेक किया देन आपकी एंट्री सबसे ज़्यादा बेस्ट बनेगी। अब बात करते हैं यहाँ पर तीसरी स्ट्रेटेजी की। अगर फाइव मिनट की हमारी कैंडल बनती है और उसके नेक्स्ट फाइव मिनट की कैंडल कोई हमारी इनसाइड कैंडल बनती है तो उस इनसाइड कैंडल पर भी आप अपनी ट्रेड को लेकर चलेंगे। लेकिन अगर आपको अगर आपको लॉस फ्री अगर आप ट्रेड करना चाहते हैं तो उस फाइव मिनट की कैंडल के हाई या लो को ब्रेक होना ज़रूरी है। अगर इनसाइड कैंडल बनी और इनसाइड कैंडल बनने के बाद अगर वो लो को ब्रेक करेगी देन भी आप अपनी पुट पोजीशन को बाय करके चलेंगे और इनसाइड कैंडल के बनने के बाद अगर वो हाई को ब्रेक करेगी देन आप कॉल पोजीशन अपनी बनाकर चलेंगे। ये स्ट्रेटेजी हमारी nifty फिफ्टी में भी और यहाँ पर banknifty में भी एप्लीकेबल हमारी होगी। और दूसरी, आप banknifty में अगर ट्रेड लेंगे तो आपके लिए ज़्यादा बेस्ट रहेगा और वो भी आप सिंगल लोड से लेकर चलेंगे, क्योंकि हमारी ये muhurat trading होती है और इसमें माना जाता है कि अगर आप यहाँ पर अपना आपका 200 का 300 का, अगर आपका यहाँ पर 400 का भी आपका प्रॉफिट होता है तो वो आपके लिए यहाँ पर सफिशिएंट रहेगा, क्योंकि आपका आज जो है दिवाली के दिन वो आप एक प्रॉफिट के साथ अपनी यहाँ पर आप ट्रेड को लेकर चलेंगे विदाउट लॉस के साथ।
सिर्फ आपने अपनी ट्रेड को यहाँ पर आज प्रॉफिट में ही आपको यहाँ पर अपना क्लोजिंग आपको देनी है, लॉस आपको बिल्कुल भी नहीं लेना है। लॉस से अच्छा है हमारा यहाँ पर कम प्रॉफिट हो, क्योंकि लास्ट हमने अपनी fin nifty की वीडियो में भी बताया कि लास्ट टू ईयर से मार्केट जो है वो कंसोलिडेट हो जाती है, यानी एक ज़्यादा हमारी सेलिंग और यहाँ पर एक जो हमारी फर्स्ट कैंडल बनती है वो ज़्यादा सेलिंग या बाइंग की हमारी बनती है, यानी अप साइड या डाउन साइड हमारी ज़्यादा आती है और उसके बाद मार्केट ओवरऑल यहाँ पर कंसोलिडेट हो जाती है। तो आज आप इस तरीके से अपनी ट्रेड को अगर लेकर चलेंगे, थोड़ा आप प्रॉफिट कमाएंगे तो वो ज़्यादा आपके लिए ज़रूरी होगा। अब चलते हैं banknifty के लेवल्स के बारे में हम जान लेते हैं। अगर banknifty के इंपॉर्टेंट लेवल्स की बात करें तो 43,950 आपके लिए एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस रहेगा, देन 44,058 का, देन 44,199 का, देन 44,356 का, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हमारे रेजिस्टेंस रहेंगे। और सपोर्ट की अगर हम बात करें तो वो आपके लिए यहाँ पर रहेगा 43,798 का, देन 43,651 का, देन 43,417 का, देन 43,280 का। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हमारे सपोर्ट निकल कर आएंगे। वैसे तो आपको पता ही है कि हमारी जो मार्केट है वो यहाँ पर अप ट्रेंड में ही यहाँ पर ट्रेड कर रही है और जो यहाँ पर क्लोजिंग भी हमारी हुई थी वो 800 के लेवल के अप साइड हमारी यहाँ पर हो चुकी है। तो 44 आपके लिए एक स्ट्रॉन्ग यहाँ पर रेजिस्टेंस का काम करेगा। अगर ये लेवल हमारा यहाँ से ब्रेक हो जाता है तो देन आपके लिए सबसे बेस्ट अपॉर्चुनिटी रहेगी, क्योंकि यहाँ पर इस टाइम जो यहाँ पर कॉल राइटर होंगे वो सभी के सभी हमारे यहाँ पर अपनी पोजीशंस को बनाकर बैठे होंगे। अगर ये लेवल हमारा ब्रेक हो जाता है, यानी अगर इसके 100 पॉइंट भी मार्केट अपसाइड ओपन हो जाती है, देन वो सभी के सभी हमारे ट्रैप होंगे और अपनी पोजीशंस को स्केयर ऑफ करेंगे और देन एक फास्ट मूव के साथ मार्केट हमारी अपसाइड जा सकती है। लेकिन अगर इस 44,000 के लेवल के डाउन साइड ही मार्केट रहती है तो देन आपको यहाँ पर अपनी जो हमने आपको स्ट्रेटेजी बताई है कि 5 मिनट के बेसिस पर आप कैसे ट्रेड लेकर चलेंगे, आप उस तरीके से अपनी ट्रेड को बनाएंगे। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो। Please subscribe my YouTube channel और आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि हम वहाँ पर आज आपको सब कुछ अपडेट कर देंगे। Thank you, happy Diwali.